अस्सलाम वालेकुम, welcome back to another unboxing video. आज मेरे पास एम आई वालों का water tester मैंने ऑर्डर किया और मेरे पास चार पानी अवेलेबल हैं। नंबर फर्स्ट पे हमारे पास Zam Zam है, उसके बाद हमारे पास tap water जो पानी नलके में से आता है, और उसके बाद aquafina, और लास्ट में मेरे पास फिल्ट्रेशन प्लांट से जो पानी आता है फिल्टर्ड वाटर, वो मैंने रखा है। चारों पानी को हम एम आई water tester से टेस्ट करेंगे और देखेंगे कौन सा पानी कितना ज़्यादा प्योर है और उसके क्या रिकॉर्ड्स और डाटा वगैरह आता है। तो चले लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हम इसको ओपन करते हैं। तो इसका ये बॉक्स है, बहुत बॉक्स प्रीमियम सा है, और बॉक्स को ओपन करने के बाद में हमारे पास ये है कि पेन निकल आता है। ये एक पेन शेप का हमारे पास ये टेस्टर है जिसके ऊपर एक छोटी सी स्क्रीन है और ऑन ऑफ का बटन है। उसके बाद हम इसको ओपन करते हैं तो ये यहाँ से हम बेसिकली टेस्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा गाइड करता जाऊँ कि ये टेस्ट कैसे करता है। इसके ऊपर लिखा हुआ है T D S, total dissolved solids. अब आप जानते हैं कि जिस तरह हर पानी के अंदर, वाटर के अंदर डिजॉल्व सॉलिड्स होते हैं, जिसके अंदर मिनरल्स होता है, डस्ट मटेरियल्स होते हैं और, और भी बहुत सारा कुछ होता है। तो बेसिकली टी डी एस रैंकिंग से चेक करता है कि कौन सा वाटर कितना ज़्यादा क्लीन है या पीने के काबिल है या नहीं है। ठीक है, तो हमारे पास इन्होंने एक छोटी सी स्क्रीन दी हुई है जिसके ऊपर नंबर आएगा। नंबर्स का मैं आपके पास बताता चलूं, हमारे पास अगर ज़ीरो टू हंड्रेड आएगा दैट्स मीन कि पानी बहुत ज़्यादा प्योर है। उसके बाद अगर हंड्रेड टू थ्री हंड्रेड आएगा तो दैट्स मीन कि ये ऑर्डिनरी है, बहुत ज़्यादा clean water नहीं है। और अगर नाइन हंड्रेड, एट हंड्रेड प्लस अगर इसके ऊपर अगर मीटर आएगा दैट्स मीन कि आप इस पानी को ना पिएँ और आपके लिए सेहत बहुत ज़्यादा आपकी इससे ख़राब हो सकती है। तो चले अब हम वन बाय वन इन चारों पानी को टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या नंबर इसके ऊपर शो होते हैं। अच्छा, सबसे पहले हम चेक करते हैं tap water. एक चीज़ मैं आपको लाजमी बताना चाहूँगा कि हमारे घर के अंदर बोर हुई हुई है, उसका मतलब ये है कि हम डायरेक्टली ज़मीन से पानी लेते हैं, तो हमारा tap water में भी साफ़ हो। लेकिन जहाँ पर सरकारी पानी होता है, और आपको पता है लाहौर का tap water काफ़ी ज़्यादा बुरा है। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर चेक करता हूँ, इसका बटन से ऑन करता हूँ और इसको ऑन करके चेक करता हूँ कि इसके ऊपर क्या स्कोर आता है। तो ये तकरीबन एक सौ दस स्कोर आ रहा है, वन टेन। तो वन टेन का मतलब है कि ये फुल प्योर नहीं है, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मटेरियल्स अभी भी हैं, क्योंकि ज़ीरो टू फिफ्टी it's pure और फिफ्टी टू हंड्रेड और हंड्रेड प्लस जो है वो इसके अंदर मतलब है कि इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा अभी भी सॉलिड्स अवेलेबल हैं जो कि नॉट नेसेसरी। उसके बाद सेकंड हम यूज़ करते हैं जो पीने के लिए घर में, वो है filter water. Filter water वो जो फिल्ट्रेशन प्लांट्स होते हैं वहाँ से जो प्लांट से पानी लेते हैं उसका नाम हमने रखा है filter water. तो अब हम इसको चेक करने लगे। filter water को हम चेक करते हैं तो इसका स्कोर जो है वो अंडर हंड्रेड आ रहा है। ठीक है, इसका स्कोर अंडर हंड्रेड तकरीबन नाइन्टी फाइव इसका स्कोर आ रहा है। दैट्स मीन कि ये tap water से ज़्यादा प्योर है। उसके बाद थर्ड नंबर पे हम चेक करते हैं aquafina को। aquafina की बोतल में लेकर आया चेक करने के लिए, तो हम इसको सबसे पहले aquafina को चेक करते हैं। aquafina का स्कोर जो है वो सिक्सटी फाइव आ रहा है।
That's mean कि ये tap water filter water से ज़्यादा aquafina प्योर है। एक बात पानी के मामले में मैंने थोड़ी सी टेक्निकल आपको बतानी थी कि जितना ज़्यादा पानी ज़ीरो होता जाएगा इसका मतलब है कि ये ज़्यादा ज़्यादा डिस्टिल्ड होता जा रहा है। That's mean कि इसके मिनरल्स जो है पानी के अंदर से ख़त्म होते जा रहे हैं। लेकिन हमारे पास जितने ज़्यादा मिनरल्स वाटर होता है उसका वो भी ज़्यादा बेहतर है। जिस तरह अब हम ये Zam Zam वाटर, Abe Zam Zam मैंने दोस्त सऊदी अरब से लेकर आया था, अब मैं इसको चेक करने लगा हूँ तो मुझे पर्सनली लगता है कि Abe Zam Zam का स्कोर ज़्यादा होगा। उसकी रीज़न ये है कि अल्लाह पाक की ख़ास नेमत है और इसके अंदर मिनरल्स का स्कोर जो है वो इन सारे पानी से ज़्यादा होना चाहिए। तो मैं इसको यहाँ पे चेक करता हूँ तो इसका स्कोर जो है वो 170 है। इसका मतलब ये है कि इन सारे पानियों से ज़्यादा इसके अंदर मिनरल्स अवेलेबल हैं। अल्लाह पाक ने इसके अंदर शिफा रखी है। इसकी शिफा होने की वजह यही है कि इसके अंदर ऐसे मिनरल्स अवेलेबल हैं जो कि हमें जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट करते हैं। तो इस वजह से इसका स्कोर जो है वो as compare to other waters जो है वो ज़्यादा है। लास्ट एक बोनस है। बोनस ये है कि हम जो है हमारे पास जो है वो एक डर्ट वाटर है। डर्ट वाटर जो है यहाँ पे बार-, बारिश हुई थी तो उसके अंदर से जो गंदा सा पानी निकला, मैंने कहा चलो इसको भी टेस्ट कर लेते हैं। ये कितना, मेरा दिल तो नहीं कर रहा पेन जो है वो वाइट कलर का पूरा गंदा हो जाना, लेकिन मैं आपके लिए सिर्फ चेक करने लगा हूँ। अच्छा, इसका स्कोर हमारे पास आया है नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड इसका स्कोर आया है। That's mean कि ये पानी बिल्कुल भी पीने वाला नहीं है। इस पानी को आपने फिल्टर करके बिल्कुल नहीं पीना, ये आपको बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्थ ख़राब करेगा। I hope आपको आज की ये Mi tester की वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी मज़ीद अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिए चैनल पे बहुत सारे टेक गैजेट्स अवेलेबल हैं। लाइक सब्सक्राइब शेयर लाजमी करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।